Hello and welcome back to channel one guys, मेरा नाम है Ashish Gaikwad और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज का वीडियो जो है वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आप ऐसे काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो कमेंट करते हैं सर दस दिन बाकी है, एग्जाम्स आ रहे हैं, किस तरह से prepare करें, टिप्स बताइए, इतने दिन बाकी है, एक महीना है, दो महीना है और एग्जाम के लिए कुछ prepare नहीं हुआ है, एक नाइट में कैसे स्टडी करें, दस दिन में कैसे स्टडी करें, तो इस बारे में कुछ टिप्स बताएं। तो जी हाँ, इस वीडियो में इसी प्रकार का कुछ ऐसा वीडियो बनने वाला है। आपने थंबनेल और टाइटल देख के आपको पता ही लगा है कि इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं। तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से जो चीज़ें मैंने फॉलो की। अगर अपने, अगर आप मुझे चैनल फॉलो करते हो, मुझे फॉलो करते हो काफ़ी दिनों से पहले से, तो आपको पता होगा कि फर्स्ट ईयर में मैंने लगभग हर एक सब्जेक्ट का स्टडी वन नाइट में किया था। तो वन नाइट में अगर आपको स्टडी करना है, I would say कि ऐसी नौबत ना आए कि आपको वन नाइट में स्टडी करना पड़े, बट फिर भी अगर आपको आ, नहीं पॉसिबल हुआ और वन नाइट में अगर आप स्टडी करना चाहते हो तो क्या प्रोसेस, क्या चीज़ें, क्या स्टेप्स मैंने फॉलो किए जिसके कारण मैं वन नाइट स्टडी करके पास भी हुआ, अच्छे नंबर्स भी मुझे आए एंड अमंग द टॉपर्स था मैं वन नाइट स्टडी करके ही। तो वो सभी चीज़ें यहाँ पर मैं शेयर करूँगा। इवन अगर आप 10 दिन से या फिर 15 डेज से या फिर आपका जो भी टाइम टेबल हो उसके हिसाब से जितने भी दिन बाकी है एग्जाम के लिए आप prepare करना चाहते हो तो ये चीज़ आप फॉलो कर सकते हो। तो वीडियो काफ़ी काफ़ी और काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। वीडियो अच्छे से देखो, वीडियो को स्किप ना करो और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को ज़रूर लाइक करो। वीडियो का लाइक टारगेट है हंड्रेड लाइक्स इन ट्वेल्व आवर्स, तो वीडियो में बने रहिए। Welcome back to channel one guys. तो इस वीडियो में हम देख रहे हैं how to study one night. मैंने एक नाइट में, वन नाइट में कैसे स्टडी किया। सो यस, इस वीडियो में जो भी मैं बातें बताने वाला हूँ वो मैंने पर्सनली प्रैक्टिकली मैंने अपने लाइफ में, अपने स्टूडेंट लाइफ में किया है एंड उसका रिजल्ट मुझे अच्छा मिला है, वही चीज़ें यहाँ पर मैं शेयर करने वाला हूँ। अब क्या है कि आप में से काफ़ी स्टूडेंट्स कमेंट्स करते हैं, डीएम्स करते हैं वही चीज़ कि भाई इतने दिन बाकी है एग्जाम में तो कुछ टिप्स बताइए। तो ये जो टिप्स मैं बताने वाला हूँ, फिर से मैं बार बार यही चीज़ बोल रहा हूँ कि ये चीज़ मैंने फॉलो किए है, मैंने इन चीज़ों को फॉलो किया और उसे अप्लाई करने के बाद मुझे रिजल्ट्स भी अच्छे आए और मैं अमंग द टॉपर्स रहा हूँ आफ्टर फॉलोइंग दिस थिंग्स. सबसे पहली चीज़ थंब रूल मैं कहूँगा जो मैंने फॉलो किया वो था बिलीफ, बिलीव इन सेल्फ। मैंने एक चीज़ आपको, अगर आपको स्टडी करना है, कोई भी चीज़ अगर आपको करना है तो आपको ठान लेना होगा कि ये मैं कर सकता हूँ, ये मैं कर सकती हूँ। सो फर्स्ट स्टेप या फिर फर्स्ट जो मैं बोलूँगा, फर्स्ट थिंग जो मैंने फॉलो किया that was belief. I believe in myself. काफ़ी लोग करते हैं या फिर आपके लिए ये आप ये बिलीव कर सकते हो कि मैंने किया आप भी कर सकते हो। So that is the thing. मैं ये बिलीव करता था कि काफ़ी लोग हैं जो करते हैं या फिर काफ़ी लोगों ने किया है तो मैं क्यों नहीं कर सकता, मैं भी कर सकता हूँ। So that was the first thing to start. से स्टडी करने से पहले मैंने ये चीज़, ये स्टेप ज़रूर फॉलो की।
So that was the first step, that is believe. Believe in yourself that you can do it, others had done it, you can do it. Second thing जो मैं करता था वो था रिव्यू, रिव्यूइंग योर सिलेबस। हमेशा से मैंने जो भी वीडियो बनाया है अभी तक स्टडी के बारे में, वहां पर मैंने ये चीज़ बताई है, आपका सिलेबस क्या है उसे रिवाइव करो, रिव्यू करो। अ, जैसे कि अगर आप फर्स्ट ईयर में हो और आप एनाटॉमी का स्टडी करना चाहते हो तो एनाटॉमी का सिलेबस आप देखिए, आप सिलेबस कॉपी देखिए, उसमें कौन से कौन से टॉपिक्स है। अब इसमें एक और चीज़ आपको ऐड करनी है, आपको देखना है कि कौन से पॉइंट्स, कौन से टॉपिक पर कितना मार्क्स अलॉटेड है। फॉर एग्जांपल अगर कोई पर्टिकुलर टॉपिक है जो, अ, 70 मार्क्स कैरी करता है तो उसे टिक मार्क करो। ऐसे मतलब, अ, एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा, जो 30% आपका सिलेबस है वो 30% सिलेबस आपका एग्जाम के लिए 70 टू 80% मार्क्स कैरी करता है, और जो रिमेनिंग 70 टू 80% सिलेबस है वो केवल 30 टू 20% मार्क्स कैरी करता है। तो इस तरीके से सोचिए एंड जो 70 टू 80% मार्क्स जिन टॉपिक्स पर आपको पूछे जाएंगे उन्हें बा-, मतलब एक सेपरेट लिस्ट करिए या फिर सेपरेटली उन्हें, अ, पढ़िए, एंड जो टॉपिक्स 30 टू 20 मार्क्स आपको देने वाला है वो सेपरेटली पढ़िए। फिर यहाँ पर आपको फोकस, अ, मतलब फोकस किस चीज़ पे करना चाहिए, कौन से टॉपिक्स पे करना चाहिए, वो आपको समझ में आएगा। So second thing that I did and I would say you to do, that is review. आपका एंटायर सिलेबस रिव्यू करिए, कौन से सब्जेक्ट को, अ, सॉरी, कौन से टॉपिक्स में, कौन से सिलेबस में, कौन से टॉपिक को आपको कितने मार्क्स अलॉटेड है वो डिफ्रेंशिएट करिए ताकि आपको है, अ, स्टडी करने में आसान हो। एंड इस तरीके से आप आगे आपकी अगली प्रोसेस आप करिए। Third and important thing I used to do, that was gathering the resources. Yes, gather the resources. अब रिसोर्सेस क्या है कि जो भी शुरू तो आपने किया, फर्स्ट थिंग से बिलीव किया, चलो भाई मैं करने वाला हूँ, हम कर सकते हैं, मैं कर सकता हूँ। सेकेंड थिंग आपने सिलेबस देखा, आपने सिलेबस, अ, सिलेबस आपका रिव्यू किया। थर्ड थिंग आपको क्या है कि जो भी आपने टॉपिक्स, अ, सिलेक्ट किए हैं, लिस्ट आउट किए हैं, तो उन टॉपिक्स का स्टडी, उन टॉपिक के स्टडी मटेरियल या फिर मटेरियल आपको कहाँ से मिलेगा, तो वो रिसोर्सेज आपको गैदर करने हैं। What I use to do, मैं क्या करता था कि जब भी एग्जाम था या फिर मैंने क्या किया कि एग्जाम के पहले मैंने देखा कि ये इतने क्वेश्चन है, तो ऐसा कौन सा बुक है या फिर ऐसी कौन सी पीडीएफ है जहां से मैं ये सभी चीज़ें इकट्ठा कर सकता हूँ। मुझे ज़-, ज़्यादा नहीं चाहिए, बस इतना कि जो इम्पोर्टेंट हो और जो इनफ हो, तो वही कंटेंट मैं ढूंढता था। So what I use to do is कि, अ, वो पीडीएफ हो या फिर किसी बुक हो, उस बुक का या फिर क्वेश्चन आंसर्स का, क्वेश्चन बैंक हो, अ, कोई भी रेफरल बुक हो, उनका मैं जेरोक्स लेके आता था एंड उन जेरोक्स कॉपी से मैं स्टडी करता था। फिर चाहे उससे अपना खुद के नोट्स बनाने हो या फिर कोई भी हो, तो ऐसे रिसोर्सेज जैसे स्टडी मटेरियल हुआ, हर एक चीज़ आपको गैदर करनी है। अब इससे एक और पॉजिटिव चीज़ मैं ये बताऊंगा कि जब हर कोई चीज़, अ, अगर आपको 5 बुक्स लगने वाले हैं तो हर पांचों के 5 बुक आपके स्टडी टेबल पर या फिर, या फिर जिस जगह पर आप बैठकर स्टडी करने वाले हो वहां पर होने चाहिए। क्यों? अगर आपको एक पॉइंट एक बुक में मिला है, दूसरा पॉइंट आपको दूस-, आपको पता है कि कोई किसी और बुक में वो मिलने वाला है, तो फिर से उठकर वहां जाकर आपका लिंक तोड़ना नॉट गुड।
और एवरीथिंग uh, विल, मतलब कोई फ़ायदा होगा नहीं इस चीज़ का। It will disturb your entire link, आपका पूरा मोमेंट, मोमेंटम डिस्टर्ब हो जाएगा। सो फॉर दैट थिंग जो रिसोर्सेस है वो गैदर करिए at a time and right resources choose करना बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सा बुक बेस्ट रहेगा, कौन सी, कौन से टॉपिक्स के लिए कौन सा आपको पीडीएफ या फिर कौन से नोट्स आपको रेफर करने हैं, वो चूज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। फोर्थ और एक काफ़ी इंपॉर्टेंट बात मैं करता था, आपको भी बोलूँगा, एक कोट मैंने इंस्टाग्राम पर, मेरे इंस्टाग्राम स्टोरी पे मैंने पिछले कुछ दिनों पहले मैंने डाला था, डिस्ट्रैक्शन किल्स फोकस। डिस्ट्रैक्शन आपके फोकस को मार देता है। आप अगर किसी एक पर्टिकुलर चीज़ पर फोकस कर रहे हो तो अगर वहाँ पर डिस्ट्रैक्शन आता है तो उस आपका जो फोकस है वो चला जाता है। तो fourth thing that I use to do is I use to find a place where I won't be distracted. इसी जगह जहाँ पर मुझे डिस्ट्रैक्ट करने के लिए, डिस्टर्ब करने के लिए कोई नहीं, कोई नहीं रहेगा। So what you have to do, fourth thing I would say, find a quiet place. एक शांत जगह, एक ऐसी प्लेस जहां पर आपको डिस्टर्ब करने के लिए कोई भी ना आए, चाहे आपका फ्रेंड हो या फिर आपके मॉम डैड हो, आपके पेरेंट्स हो या फिर कोई भी हो, वो आपको डिस्टर्ब ना करे। जब मैं फर्स्ट ईयर में एग्ज़ाम देने दे रहा था तो हमने किसी एक रूम, एक दूसरे सिटी में हमारी एग्ज़ाम थी, तो वहाँ पर हमने एक रूम रेंट की थी and all of my friends were staying in that one single room. तो फॉर स्टडी पर्पस, मैं जैसे मैंने बताया वन नाइट में मैंने स्टडी किया था, तो for study purpose what I did, मैं जो आप, आपकी जो स्टेयर केस होती थी, स्टेयर केस पे कोई बैठता नहीं था, स्टेयर केस पे कोई रहता नहीं था, या फिर टेरेस। तो ये दो जगह ऐसे थी जहाँ पर कोई आता जाता नहीं था, क्योंकि हम टॉप फ्लोर पे थे, सबसे ऊपर थे, तो वहाँ पर कोई आता जाता नहीं था। So there was no disturbance. What I use to do, I use to sit either in the staircase या फिर टेरेस पर, जहाँ पर मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे। जो भी डिस्ट्रैक्टेड चीज़ें थे उनसे मैं दूर होता था। I I found my quiet place for me to study, मेरे resources and everything I use to carry with me to the terrace and to the staircase, and वहाँ से मैं स्टडी करना चाहता था। एक और चीज़ मैं uh, करता था जो कि I use to do, I use to love doing while studying, that is मैं एकदम छोटे से वॉइस में, काफ़ी कम लो वॉइस में मैं साइलेंट सूदिंग म्यूजिक सुनता था वाइल आई वाज स्टडिंग। अब यहाँ पर जब आप स्टडी करने बैठोगे एक ऐसे जगह पर, तो आपको क्या करना है कि ब्रेक्स लेने हैं। अगर आप सुबह नौ बजे बैठ गए तो नौ बजे से लेकर रात के नौ बजे तक बैठना ये not good, not possible and not good. आप नौ बजे बैठिए, एक घंटे बाद या फिर फिफ्टी मिनट्स बाद आप ब्रेक लीजिए, फिर से अब ब्रेक लेना इट डजेंट मीन कि चलो फिफ्टी मिनट्स के बाद आपने फिफ्टीन मिनट्स का ब्रेक लिया, नो, Five minutes break is enough. और ब्रेक मतलब ब्रेक, ब्रेक को, ब्रेक में आपको आपका अटेंशन डिस्ट्रैक्ट नहीं करना है, आपका अटेंशन या फिर आपका फोकस आपको आ, मतलब वो चला नहीं जाना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या एम रखा है आपने, क्या गोल है आपका, एंड उसके अकॉर्डिंग आपको पढ़ना है। या फिर आप ब्रेक चले लेने चले गए एंड then आप मान लो फिर फिर से आए ही नहीं एंड स्टडी करने बैठे नहीं, तो ऐसे ना करिए। ब्रेक्स भी आपके उसी पर्टिकुलर एरिया में उसी पर्टिकुलर टाइम में रहना चाहिए और जो आपके माइंड को फ्रेश करे इस तरीके का ब्रेक आपको लेना है। So yes, once again I would say fourth thing is find a quiet place. Fifth and very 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 important thing जो आपको काफी ज्यादा हेल्प करेगा, uh, जो मैं करता था, that was studying in reverse manner. अब स्टडी इन रिवर्स मैनर क्या है, uh, मेरा मतलब ये नहीं कि आपको पीछे से या फिर उल्टा पढ़ना है। यस, आपको लास्ट लेसन से आपको स्टार्ट करना है। सेकेंडली यहाँ पर मैं स्टडी इन रिवर्स का मतलब ये है कि आप जनरली आप क्या करते हो कि आप कोई टेक्स्ट पढ़ते हो या फिर कोई एक्सट्रैक्ट होता है वो आप पढ़ते हो, आप डायरेक्टली बुक्स पे जाते हो और वो पढ़ना शुरू करते हो एंड फिर बाद में आप देखते हो कि क्या क्वेश्चन आएगा। लेकिन आपको क्या करना है, क्वेश्चंस ढूंढने हैं, क्वेश्चंस निकालने हैं। एक पर्टिकुलर अगर एग्जांपल दे दूं तो फाउंडेशन ऑफ Nursing के लिए हमारे मेरे जो टीचर रहे थे उन्होंने हमें कुछ क्वेश्चंस दिए थे यूनिट वाइज। तो यूनिट वाइज हर एक यूनिट में फिफ्टीन ट्वेंटी क्वेश्चंस, कुछ कुछ यूनिट्स में एट क्वेश्चन, ऐसे हर एक यूनिट के क्वेश्चंस थे। तो मेरे पास वो क्वेश्चंस थे। तो जब मैं स्टडी करने गया तो आई सैट एंड सबसे पहले मैंने क्या किया, मैंने क्वेश्चंस पढ़े। I read every each and every question, हर एक क्वेश्चन मैंने पढ़ा एंड समझने की कोशिश की कि भाई इस यूनिट में है तो है क्या, इस यूनिट में क्या इंपॉर्टेंट है और क्या पूछा जा सकता है। ऑलरेडी मैंने ये चीज़ पहले ही सेपरेट की थी कि 70% मार्क्स या फिर 70 टू 80% मार्क्स कैरी करने वाले टॉपिक्स को सेपरेट किया था। सेकेंडली क्वेश्चंस भी देखे थे। तो इस चीज़ से क्या है कि जब आप पहले से ही क्वेश्चंस देख लेते हो कि कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, तो at the time of reading अब वो मेरे लिए किस तरीके से हेल्प हुआ, मैंने क्वेश्चंस पढ़ लिए, फिर उसके बाद मैंने टेक्स्ट पर मैं गया, रेफरेंस बुक को मैंने देखा एंड उस टाइम पर जब मैं बुक्स पढ़ रहा था, मैंने जो नोट्स पढ़ रहा था, उस टाइम पे जब भी मैं कोई ऐसा पॉइंट पे पढ़ रहा था कि जो मैंने क्वेश्चन में पढ़ा है तो वो चीज़ मुझे याद रहती थी। इससे क्या होता है कि अगर आपने ऑलरेडी क्वेश्चन पढ़े हैं तो at the time of reading the text आपको वो क्लिक होता है कि भाई ये क्वेश्चन है, इस पर ये क्वेश्चन पूछा है, इस इस चीज़ पर ये, इस टॉपिक पर या फिर इस पर्टिकुलर पॉइंट पर ये इस तरीके का क्वेश्चन आया है, तो वो चीज़ पर आप फोकस करते हो और वो आपका मतलब जो आप, आप आपके जहन में वो चीज़ रहती है and it's easy to understand, easy to remind. तो ये बात मैं आपको बताऊंगा, आप भी ये चीज़ लागू कर सकते हो। एक चीज़ ज़रूर होती है कि मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस जो है वो आपके कवर हो जाएंगे, मतलब किस प्रकार के क्वेश्चंस आ सकते हैं, किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो वो आपको फ्रेम करवा देना है या फिर आप की नोट्स ध्यान, जो कीवर्ड्स होते हैं उसे ध्यान में रखिए, क्योंकि अगर आपके पास already question papers, previous question paper है या फिर आपने ऑलरेडी टॉपिक्स देख लिए हैं, क्वेश्चन देख लिए हैं, तो उसके कीवर्ड्स आपको पता होता है। And when you know the keywords then it will be very easy. Most of the questions आपके कवर हो जाते हैं, most of the important topics आपके कवर हो जाते हैं, and there is very little minute chance for you to fail. तो इसलिए मैं कहूँगा कि जो मैंने फर्स्ट ईयर में वन नाइट में स्टडी किया, इसका यही रीज़न था कि मैंने कम टाइम में ऐसे ही टॉपिक्स को फोकस किया जिस पर ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आ सकते हैं, जो टॉपिक्स ज़्यादा मार्क्स कवर करते हैं, जो टॉपिक्स ज़्यादा मार्क्स मुझे दिलवा सकते हैं। So that is the reason why I got good marks and I was amongst the toppers, though I studied only one night before the exam. Yes, I did it, even you can do it. एक बार इस वीडियो को समराइज करते हैं। हमने पांच, मैंने यहाँ पर पांच पॉइंट्स, पांच टॉपिक्स, इंपॉर्टेंट स्टेप्स मैंने बताए जो आपको करने चाहिए अगर आप वन नाइट स्टडी करना चाहते हो या फिर आपने अपना टाइम टेबल बनाया है, एक महीना, दो महीना, कोई भी कितना भी टाइम आपके पास बाकी हो, ये पांच चीज आपको फॉलो करने हैं। सबसे पहले इज बिलीफ। टेन डेज है, yes you believe that I can do it, I have done it, even you can do it. किसी और ने किया है, मैं भी कर सकता हूँ। That belief you should have. Second thing, very important, review. Review your entire syllabus, marks allotment देखिए। Third thing, gather the resources, resources को गैदर करिए। Fourth important thing, find a quiet place, एक शांत जगह, शांत प्लेस फाइंड करिए जहां पर आपको कोई भी डिस्टर्ब ना करे। And fifth thing is study in a reverse manner. And अगर आपको इसमें से जो भी चीज़ें मैंने बताई अगर आपको हेल्पफुल लगती है, अगर आपको लगता है कि ये जो इन्फॉर्मेशन या फिर ये जो चीज़ मैंने शेयर की, टिप्स मैंने शेयर की, वो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, तो ज़रूर नीचे कमेंट में कमेंट करके बताइए। सेकेंड थिंग आपको करना है कि इसमें से कौन सी चीज़ ऐसी है जो आप करते हो, जो आपको रिलेट करता है, वो कमेंट करके बताइए, ये हैबिट है या फिर ये चीज़ मैं करता हूँ, मैं फॉलो करता हूँ। अदर देन दैट अगर आपको कोई कुछ और ऐड करना है तो वो भी चीज़ आप कमेंट करके बताइए। कुछ सजेशन हो तो आप वो कमेंट करके बता सकते हो, कुछ डाउट हो, कुछ आ, कोई भी हो, आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगले इस वीडियो को अपलोड होने के एक घंटे तक मैं इस वीडियो के नीचे जो भी कमेंट्स आएंगे उनको मैं रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। तो यस, कमेंट फास्ट एंड जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए। हर एक स्टूडेंट के पास, Nursing स्टूडेंट, कोई भी स्टूडेंट हो, हर एक स्टूडेंट के पास इस वीडियो को शेयर करें ताकि और लोगों तक हम पहुंच सके और लोगों तक हम हेल्प पहुंचा सके। Thank you very much for watching in this video. मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शालोम, शांति और सलाम। Bye bye.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.